Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the daily current affairs discussion. तो गाइस आज की तारीख से जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट Current Affairs बनेंगे उन सभी Current Affairs को हम यहाँ पर डिटेल में डिस्कस करेंगे। ये वीडियो यूपीएससी और स्टेट पीएससी के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। तो चलो शुभारंभ करते हैं, बट उससे पहले अगर आप लोग को इस लेक्चर का pdf चाहिए तो क्या करना है, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में pdf link के नाम से एक लिंक आपको दिया गया है। जैसे आप उस पर क्लिक करोगे ये टेलीग्राम चैनल ओपन होगा, यहाँ से आप लोग इस Current Affairs के वीडियो के pdf को डाउनलोड कर सकते हो। साथ ही साथ अगर आप लोग मुझसे कनेक्ट होना चाहते हो तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरे इंस्टाग्राम आईडी का लिंक मिल जाएगा, या फिर उस प्रकार से भी प्रोफाइल नहीं मिलती है तो डायरेक्टली आप लोग इंस्टाग्राम पर जाकर Deepak Yadav Education टाइप करना, मेरी प्रोफाइल आपको मिलेगी, वहाँ पे कनेक्ट हो जाना और अपनी जो भी क्वेरीज आप लोग मुझसे पूछ सकते हो। मैं डेली बेसिस पर कोशिश कर रहा हूँ कि सभी लोगों की क्वेरीज का रिप्लाई करूँ और बहुत सारे लोगों की क्वेरीज का रिप्लाई कर भी चुका हूँ। Now start करेंगे। यह है हमारा आज का सबसे पहला और एक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट आर्टिकल। इस आर्टिकल को आप लोग जीएस पेपर टू हेल्थ से रिलेट कर सकते हो, साथ ही साथ GS paper two science and tech से भी आराम से रिलेट किया जा सकता है। अब इसके बारे में लगातार वेरियस न्यूज़पेपर्स कवर कर चुके हैं। हुआ क्या कि थाईलैंड जो कि एक देश है, इसने मरीजुआना को लीगल कर दिया अपने देश के अंदर। अब मरीजुआना क्या है, पहली चीज़ तो ये मरीजुआना बेसिकली एक नशीला पदार्थ है जो कि गांजे के पौधे से बनाया जाता है। ठीक है, आपने देखा होगा काफ़ी सारे नशीले पदार्थ है, गांजा हो जाता है, फिर उसके बाद में भांग है, ये सारे आपको नशीले पदार्थ देखने को मिलते हैं। लेकिन यहाँ पे हम लोग मरीजुआना की बात करें, गांजे की बेसिकली चर्चा कर रहे हैं। तो इसने इसको लीगल किया। अब इस आर्टिकल को कैसे रिलेट कर सकते हो मैंने आपको बता दिया। Indian Express का ये आर्टिकल है, जैसा आप लोग देख पा रहे होंगे। अब पहला क्वेश्चन तो आपको दिमाग में आएगा कि चलो लीगल कर दिया, उसको वैध कर दिया, लेकिन किस चीज़ के लिए? तो यहाँ पे अब क्या हुआ है कि बेसिकली जो मरीजुआना है इसको थाईलैंड के अंदर कल्टीवेट किया जा सकता है, इसको उगाया जा सकता है, इसकी प्रोसेसिंग की जा सकती है, ये सब लीगलाइज हो गया है। पहले इसके ऊपर बैन लगा रखा था, कोई भी इसकी ग्रोथ वगैरह, कोई भी इसको ग्रो नहीं कर सकता था, लेकिन अभी यहाँ पर आप कह सकते हो कि उसको लीगलाइज कर दिया है। अब आराम से लोग यहाँ पर इसका कल्टीवेशन और प्रोसेसिंग कर पाएंगे। लेकिन यहाँ पे एक और बहुत बड़ा बट है। बट यह है कि अभी भी रिक्रिएशनल यूज़ को बैन कर रखा है। अब ये रिक्रिएशनल यूज़ क्या है? देखो, रिक्रिएशन यूज़ का मतलब है मनोरंजन, मनोरंजन या फिर अपना एंजॉयमेंट या एंटरटेनमेंट के लिए अभी भी आप लोग इस मरीजुआना को इस्तेमाल नहीं कर सकते हो। एक्सेप्शनल केसेस के अंदर मरीजुआना का यूज़ किया जाएगा, ऐसा आप लोग कह सकते हो। तो ये काम थाईलैंड के थ्रू किया गया। और थाईलैंड यहाँ पे एक ऐसा देश बनकर निकला है पूरे साउथ ईस्ट एशिया के अंदर जिसने इस प्रकार का स्टेप उठाया है, जहाँ पर खुद पहले ड्रग्स को लेकर काफ़ी खतरनाक लॉज हुआ करते थे, लेकिन अब यहाँ पर इसको लीगलाइज किया गया। तो थाईलैंड कहाँ पर एग्जैक्टली लोकेटेड है तो आप देख पाओगे ये हमारा महान भारत हुआ, और इंडिया के कंपैरिजन में यहाँ पर आप लोग देख पा रहे होंगे ये है हमारा थाईलैंड। अब थाईलैंड की कैपिटल आपको यहाँ पर बैंकॉक दिख रही होगी। थाईलैंड के बारे में चर्चा करोगे तो ये सारी बातें लिखी हुई हैं। कैपिटल बैंकॉक है, हम लोगों ने जान लिया है। उसके बाद एशिया के अंदर एक कंट्री देखने को मिलती है। पॉपुलेशन कितनी है ये सारी बातें आप लोग को यहाँ पे पढ़ने की आवश्यकता नहीं है, बस खाली लोकेशन ज़रूर ध्यान रखना। अब एक काम आपको करना यह है, मैं आपको यहाँ पे नहीं बताऊंगा, थाईलैंड जो कंट्री है उसको अब खुद से मैप में देखना है।
प्लस थाईलैंड के आसपास कौन-कौन से देश थाईलैंड के साथ में बॉर्डर्स को शेयर कर रहे हैं, उन सभी कंट्रीज़ के नाम नीचे कमेंट सेक्शन में लिखना है। सबसे बड़ी बात, थाईलैंड के अंदर इतिहास रहा है इस कैनबीस का, यानी गांजा, भांग, ये जो नशीले पदार्थ हैं, इनका एक बहुत लंबी हिस्ट्री रही है थाईलैंड के अंदर। थाईलैंड में लंबे समय से इन चीज़ों का ट्रेडिशनल मेडिसिन के अंदर इस्तेमाल किया जाता है, यानी जो पुराने ज़माने की दवाइयाँ हुआ करती थीं उनके अंदर इस पौधे का यूज़ किया जाता था, ठीक है ना, ये आपको ध्यान रखना है। अब आते हैं कुछ की हाईलाइट्स के ऊपर कि और क्या-क्या बातें निकल कर आती हैं। देखो, बातें ये निकल कर आती हैं कि थाईलैंड ने इसको लीगलाइज किया है, क्यों? ताकि लोगों के हेल्थ ट्रीटमेंट दे सके, क्योंकि अभी भी यहाँ पर ये जो आपको मरीजुआना देखने को मिलता है, इसके बहुत सारे बेनिफिट्स हैं कि लोगों की हेल्थ को ये इम्प्रूव कर सकता है। तो आप कह सकते हो पेशेंट्स के लिए इस मरीजुआना को यूज़ किया जा सकता है, ऐसा थाईलैंड ने अभी इसको लीगलाइज कर दिया है। लेकिन यहाँ पे एक और फोकस है, ये तो आपने हेल्थ को लेकर चर्चा कर ली है। दूसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पर यह आता है कि आज के टाइम पर इसके ऊपर पूरी तरह से बैन लगा हुआ था। अब जब बैन लगा हुआ था तो कोई व्यक्ति अगर इसका कल्टीवेशन या इसकी प्रोसेसिंग करता भी था तो उसको उठाकर जेल में डाल दिया गया, और ऐसे अनेकों केस निकल कर आए और जेल के अंदर ओवर क्राउडिंग हो गई, यानी बहुत सारे कैदी भर गए। क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम फेल मारने लगेगा अगर इस प्रकार से यहाँ पर ओवर क्राउडिंग होने लगेगी तो। तो दूसरा पॉइंट ये भी है कि इस ओवर क्राउडिंग को कम किया जा सके, क्योंकि यहाँ पर थाईलैंड के अंदर जेल में बहुत सारे लोग बंद हैं, वो भी सिर्फ और सिर्फ इस मरीजुआना के केसेस को लेकर। तो अब मरीजुआना को लीगलाइज कर दिया जाएगा, तो बेसिकली अगर कोई व्यक्ति इसको कल्टीवेट भी कर रहा होगा तो पुलिस यहाँ पे उस व्यक्ति को अरेस्ट नहीं कर पाएगी। अब अरेस्ट नहीं करेगी तो वह जेल नहीं जा पाएगा। इसकी वजह से जो जेल के अंदर ओवर क्राउडिंग हो रही है, कैदियों की भीड़ जमा हो रही है, वो यहाँ पर कम हो जाएगा। हमारा जो क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम है उसके ऊपर जो बर्डन पड़ रहा है वो बर्डन कम हो जाएगा। तो ये दो पॉइंट्स यहाँ पे फोकस में रखे गए हैं और इसी चीज़ को देखते हुए थाईलैंड ने ये स्टेप उठाया। अब तीसरे पॉइंट पर आते हैं। तीसरा पॉइंट, सरकार ने थाईलैंड की ये भी सोचा कि अगर हम लोग इसको एक तरीके से लीगलाइज कर देंगे तो इससे एग्रीकल्चरल बूस्ट होगा, ठीक है, हमारा एग्रीकल्चर सेक्टर के अंदर इसकी ग्रोथ होगी, टूरिज्म के पर्सपेक्टिव से भी हम लोग अर्न कर पाएंगे। ये सारी चीज़ें यहाँ पर सरकार ने थाईलैंड की देखते हुए ये काम किया है। प्लस लोगों के लिए एक अपॉर्चुनिटी बन जाएगी, राज्य के लिए यहाँ पर आप कह सकते हो थाईलैंड के लिए एक अपॉर्चुनिटी बन जाएगी कि थाईलैंड अच्छा खासा पैसा कमा सके इस मरिजुआना और हेम से, यानी भांग और इससे जो हमारा गांजा है इससे, ठीक है ना, इतना क्लियर हो चुका है। तो ये तो आपने देख लिया कि हाँ करंट इशू क्या चल रहा है थाईलैंड के अंदर। अब बात कर रहे हैं कि इंडिया के अंदर इस चीज़ को लेकर क्या-क्या रेगुलेशन देखने को मिलता है, मतलब इंडिया के अंदर कैसे हम लोग रेगुलेट करते हैं। तो इंडिया के अंदर भी देखो जो कैनबीस है इसको रेगुलेट किया जाता था हमारी स्टेट के थ्रू।
जो हमारी स्टेट की एक्साइज डिपार्टमेंट हुआ करती थी, तो आराम से यहाँ पर इसको बेचा जा सकता था। हुआ क्या था, भारत के अंदर 1985 तक आराम से आप लोग कैनबीस को सोल्ड कर सकते थे, बेच सकते थे, आराम से यहाँ पे बेचा जाता था, आराम से व्यापार चलता था कैनबीस का। लेकिन होता क्या है, 1985 के अंदर एक एक्ट को लेकर आया जाता है जिसका नाम है एनडीपीएस एक्ट, आपने काफ़ी बार सुना होगा। तो narcotics drugs and psychoactive substances act इसका ये नाम है। अब एनडीपीएस एक्ट ने क्या किया, जैसे ही आया इस एक्ट के अंदर बोल दिया गया कि भाई कैनबीस का कल्टीवेशन, इसका production, sale purchase, transportation, import export, ये सब चीज़ें रोक दी गई हैं। अगर कोई व्यक्ति यहाँ पर ये काम करता है तो वो बेसिकली एक पनिशेबल ऑफेंस होगा। तो 1985 से पहले तक कैनबीस को लीगली सोल्ड किया जा सकता था, लेकिन 1985 के एनडीपीएस एक्ट आने के बाद में इसके ऊपर पूरी तरह से रिस्ट्रिक्शन लगा दिए गए। अब कुछ भी यहाँ पर नहीं किया जा सकता, कैनबीस का ना इंपोर्ट एक्सपोर्ट, ना इसको खरीदा बेचा जा सकता। अगर कोई करता है तो वो पनिशेबल ऑफेंस है। बाकी जब ये 1985 के अंदर एक्ट लाया गया तो बाद में क्या करते गए, इसके अंदर धीरे धीरे बदलाव करते रहे। 1988 के अंदर एक चेंज किया गया, फिर 2001 में एक थोड़ा सा बदलाव किया गया, फिर अभी मोस्ट रिसेंटली 2014 के अंदर भी इसके अंदर एक बदलाव किया गया था। ये आपको ध्यान रखना है। और कैनबीस के अलावा सिमिलरली भांग हो गया, गांजा हो गया, चरस हो गया, इन सबको भी ड्रग्स एंड कॉस्मेटिक रूल्स 1945 के अंदर में एनलिस्ट किया गया। इनका भी यहाँ पर यूज़ हम लोग आयुर्वेदा, सिद्ध और यूनानी के अंदर इस्तेमाल कर सकते थे, बट इन चीज़ों को भी यहाँ पर आप कह सकते हो इनके ऊपर भी काफ़ी हद तक रोक लगा दी गई। अभी जो चीज़ अलाउ की जाती है वो है सीबीडी ऑयल। सीबीडी ऑयल क्या है, तो यह है कैनाबायोडल ऑयल। अब ये जो ऑयल की मैन्युफैक्चरिंग है इसको अलाउ तो किया गया है, लेकिन यहाँ पर ये पूरी तरह से लाइसेंस्ड है under the drugs and cosmetics act 1940। तो ड्रग्स एंड कॉस्मेटिक्स एक्ट 1940 के थ्रू इस पूरी सीबीडी ऑयल के ऊपर प्रॉपरली ध्यान रखा जाता है और इस एक्ट के माध्यम से बोला गया ये जो कैनाबीस का ऑयल है इसको लीगली बेचा और ख़रीदा जा सकता है। तो आपने देख लिया किस चीज़ के ऊपर रिस्ट्रिक्शंस और किस चीज़ के ऊपर रिस्ट्रिक्शन नहीं लगी हुई है। लेकिन अब बात करते हैं कि भलो आपने जो मरीजुआना है इसको लीगलाइज कर दिया, तो लीगलाइज करने के बाद क्या क्या हमें इम्पैक्ट देखने को मिलेगा, या फिर मरीजुआना को क्रिमिनलाइज कर दिया तो इससे क्या क्या इम्पैक्ट देखने को मिलेगा, मतलब दोनों ही पेश हो सकते हैं। तो अब दोनों पहलू क्या बोलते हैं कि अगर हम लोग लीगलाइज कर देंगे, मरीजुआना का कल्टीवेशन अलाउ कर देंगे, तो इससे क्या देखने को मिलेगा, इससे क्या प्रभाव पड़ेगा, पहले हम इसको कवर करते हैं। सबसे पहला प्रभाव पड़ेगा कर्ब क्राइम, यानी कि जैसे मैंने आपको ऑलरेडी बताया, अभी क्या हो रहा है, मरीजुआना के केस के अंदर लोगों को अरेस्ट किया जाता है। अब लोगों को अरेस्ट किया जाता है तो इसकी वजह से जेल के अंदर क्या हुआ है, ओवर क्राउडिंग हो रही है, जेल के अंदर कैदियों की भीड़ बढ़ रही है। प्लस जो हमारा क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम है वो यहाँ पर फेल होता हुआ नजर आ रहा है। क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम के ऊपर एक काफ़ी बड़ा बर्डन बनता हुआ नजर आ रहा है। तो लीगलाइज करने से फ़ायदा ये होगा कि भाई ये केसेस जो है ये काफ़ी कम हो जाएंगे और ये क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम के ऊपर बर्डन कम पड़ने लगेगा। तो पहला इसका एक इम्पैक्ट ये ये देखने को मिलेगा अगर हम लोगों ने इन चीज़ों को लीगलाइज कर दिया तो। दूसरा क्या इम्पैक्ट देखने को मिलेगा? लीगलाइजेशन का दूसरा इम्पैक्ट ये देखने को मिलेगा कि जो कैनबीस है, मरीजुआना है, इन सब का एक कल्चरल और हिस्टोरिकल इंपॉर्टेंस रहा है। अगर हम लोग इतिहास देखें तो बहुत सारे जो हमारे डॉक्यूमेंट हैं, जैसे वैदिक पीरियड के डॉक्यूमेंट है, इनफैक्ट अथर्ववेदा की जब हम लोग चर्चा करते हैं तो वहाँ पर कैनबीस के यूज़ के बारे में चर्चा की गई है। अथर्ववेदा के अंदर बोला गया जो भांग प्लांट है, यानी जो भांग का पौधा है, इसके बारे में बहुत सारी इन्फॉर्मेशन दी है, काफ़ी पवित्र यहाँ पर पौधे को बताया गया। इनफैक्ट होली के टाइम पर आज तक भांग पी जाती है, आपको पता होगा, ठीक है। भांग जो है एक इंटीग्रल पार्ट है हमारे पूरे सेलिब्रेशन का। इवन आज भी हम लोग यहाँ पर होली में आप देख पाओगे बहुत सारे मेजोरिटी ऑफ लोग यहाँ पर भांग का कंजम्पशन भी करते हैं। तो कल्चरली हमारी संस्कृति बेसिस पर एक इंपॉर्टेंस आपको देखने को मिलेगा। बाकी मैंने आपको वेदास के अंदर बताया तो अथर्ववेदा की चर्चा की जा रही है। वैसे ऋग्वेदा, यजुर्वेदा, सामवेदा और उसके बाद अथर्ववेदा आपको देखने को मिलता है। तो अथर्ववेदा के अंदर भांग के बारे में चीज़ें मेंशन की गई हैं। फिर उसके बाद यहाँ पे आता है Indian hemp drugs commission in 1894। Again यहाँ पर हेम्प मतलब भांग के बारे में ही चर्चा हो रही है। तो जब ये कमीशन आया 1894 में, इसने ये देखा कि अगर इस भांग का कंजम्पशन किया जाए, और बेसिकली क्या हो रहा था पुराने ज़माने में कॉलोनियल इंडिया के टाइम पर, यानी कि उस समय अंग्रेज़ों का शासन चल रहा था, तो उस समय पर कैनबिस का कंजम्पशन हो रहा था। तो यहाँ पे बोला गया कैनबिस कंजम्पशन को हार्मलेस बताया गया। इनफैक्ट बहुत सारी प्रॉब्लम्स के अंदर, बहुत सारी हेल्थ प्रॉब्लम्स के अंदर इसको काफ़ी कारगर साबित किया गया, तो इसके बेनिफिट भी है, ऐसा यहाँ पे बोला गया। फिर उसके बाद इस कमीशन ने रेकमेंड किया कि भाई देखो बैन नहीं करना चाहिए क्योंकि इसके काफ़ी सारे यूज़ आपको देखने को मिल जाते हैं। 1985 तक तो बैन नहीं किया गया। 1985 के बाद एनडीपीएस एक्ट आया जिसने पूरी तरह से इसके ऊपर रिस्ट्रिक्शंस लगा दिए, वो हम लोग ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, ठीक है ना। तो ये लीगलाइजेशन का एक इम्पैक्ट ये देखने को मिलेगा। अब उसके बाद यहाँ पर तीसरा क्या इंपॉर्टेंस आता है, लीगलाइज करने पर तीसरा एक सबसे बड़ा इंपैक्ट देखने को मिलेगा कि भाई जब आप लोग मरीजुआना की बात करते हो, अगर लोग मरीजुआना का कंजम्पशन कर रहे हैं और दूसरी तरफ अल्कोहल का कंजम्पशन कर रहे हैं, तो अल्कोहल से कम खतरनाक मरीजुआना है, क्योंकि अल्कोहल के अंदर ज़्यादा यहाँ पर आपको टॉक्सिकनेस देखने को मिलता है। ये खुद वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने बताया। डब्ल्यू एच ओ ने एक स्टडी कंडक्ट की और इस स्टडी के अंदर यहाँ पर यह बताया कि भाई जो बहुत सारे जो लोग हैं जो भी यहाँ पर दारू का, अल्कोहल का कंजम्पशन कर रहे हैं, टोबैको का कंजम्पशन कर रहे हैं, जो कि अभी भी लीगल है, ठीक है, अल्कोहल टोबैको को बहुत आराम से यहाँ पर मिल जाता है, लीगल है पूरी तरह से ये। तो बेसिकली क्या है, ये चीज़ है ना भांग और इस चीज़ से काफ़ी खतरनाक है, मरीजुआना से काफ़ी खतरनाक है। तो ये बोला गया कि भाई इसका जो कंजम्पशन कर रहा है उसका हेल्थ रिस्क जो है वो थोड़ा सा कम ही रहने वाला है as compare to the alcohol.
दूसरा यहाँ पर एक और बेनिफिट हो सकता है लीगलाइज करने का। क्या बेनिफिट हो सकता है? बिजनेस और इकोनॉमिक पॉसिबिलिटीज़ बढ़ सकती हैं, यानी मरीजुआना का एक मार्केट स्टैंडर्ड बनता हुआ नजर आएगा। अभी इनफैक्ट करंट टाइम पे अगर हम लोग बात करें मरीजुआना का जो मार्केट है लगभग सात बिलियन यूएस डॉलर्स का है ग्लोबली। इमेजिन कर सकते हो one billion dollar is equal to साढ़े सात हज़ार करोड़, तो आप देख सकते हो सात बिलियन डॉलर तक का एक मार्केट आपको देखने को मिलेगा। और बोला यह जा रहा है कि यहाँ पर 2021 तक एक्सपेक्टेड था कि ये जो मार्केट है थर्टी वन बिलियन डॉलर्स तक हिट हुआ और आने वाले टाइम पर यह मार्केट और बढ़ने वाला है। तो लीगलाइज करने का फ़ायदा यह होगा कि कंट्री के अंदर बिजनेस और इकोनॉमिक पॉसिबिलिटीज़ बढ़ेंगी, यहाँ पे बड़े बड़े स्टार्टअप्स ओपन होने स्टार्ट होंगे, प्लस यहाँ पे लोगों को जॉब्स मिलनी चालू होंगी इस पर्टिकुलर सेक्टर के अंदर। तो लीगलाइज करने से ये इम्पैक्ट पड़ सकता है, ये फ़ायदे देखने को मिल सकते हैं। अब दूसरा यहाँ पे बताया गया क्रिमिनलाइजेशन। अगर हम लोगों ने मरीजुआना के ऊपर क्रिमिनलाइजेशन लगा दिया, यानी कि इसकी ग्रो, इसकी कल्टीवेशन के ऊपर रोक लगा दी गई, इसके यूज़ के ऊपर रोक लगा दी गई, पूरी तरह से बैन कर दिया, तो उसका क्या इम्पैक्ट पड़ेगा? या फिर आप कह सकते हो कि मरीजुआना के अभी डिसएडवांटेजेस क्या क्या देखने को मिलते हैं। तो डिसएडवांटेजेस भी हैं। यहाँ पर आप लोगों ने फ़ायदे पढ़ लिए कि क्या फ़ायदे हो सकते हैं, लेकिन अब यहाँ पर नुकसान के बारे में चर्चा की जा रही है। नुकसान में सबसे पहला नुकसान, मरीजुआना अगर कोई व्यक्ति कंज्यूम करता है तो उसकी मेंटल हेल्थ के ऊपर एक बुरा प्रभाव भी पड़ सकता है, जिसको हम लोग बोलते हैं टीएससी, यानी कि टेट्रा हाइड्रोकैनाबाइनॉल। ये बेसिकली मरीजुआना के अंदर देखने को मिलता है और इसकी वजह से व्यक्ति के अंदर साइकोसिस जैसी प्रॉब्लम हो सकती है। साइकोसिस एक सीरियस मेंटल इलनेस है, दिमाग से संबंधित एक बीमारी देखने को मिलती है। तो ये बीमारी भी प्रोड्यूस हो सकती है इस मरीजुआना के कंजम्पशन की वजह से। प्लस जो एडोलेसेंट हैं, यंग आपको लोग देखने को मिलते हैं, तो यंग पीपल अगर इसका कंजम्पशन करते हैं तो उनको ज़्यादा बुरी तरह से अफेक्ट कर सकता है, ऐसा बताया गया। कुछ केसेस के अंदर हम लोग देखते हैं इसके कंजम्पशन की वजह से जो लोग हैं काफ़ी थकान से उनको भूलने की बीमारी हो जाती है, एंशियस से होते हैं, उनका ब्रेन कंफ्यूज हो जाता है, तो इस प्रकार की प्रॉब्लम्स भी क्रिएट होती हैं। तो पहला डिसएडवांटेज ये हुआ। दूसरा डिसएडवांटेज, मरीजुआना एक गेटवे है टू द ड्रग्स. अभी आप लोग सस्ता नशा कर रहे हो, जो भी यहाँ पे मरीजुआना का कंजम्पशन कर रहा है वो यहाँ पर अभी यहाँ पर एक लो लेवल पर है, लेकिन क्या होगा धीरे धीरे वो एक बड़े ड्रग्स की तरफ बढ़ जाएगा, धीरे धीरे यहाँ पर हार्ड ड्रग्स की तरफ वो बढ़ने लगेगा, तो इसका एक बुरा इम्पैक्ट ये भी देखने को मिल सकता है, जो कि मिल रहा है देखने को। तीसरा एक डिसएडवांटेज क्या है, मरीजुआना की वजह से व्यक्ति के जो ऑर्गन्स हैं, जो शरीर में अंग हैं, वो यहाँ पर डैमेज होते हुए नजर आ रहे हैं। जैसे कि ब्रेन तो बेकार होगा होगा ऑब्वियस ही बात है, क्योंकि जो भी ये नशीला पदार्थ है वो डायरेक्टली ब्रेन को हिट कर रहा है, ब्रेन यहाँ पर इन चीज़ों को कंट्रोल नहीं कर पाता। देन उसके बाद यहाँ पर कुछ इंजरी होना, उसके बाद जो हमारे फेफड़े हैं उनके अंदर सूजन हो जाना, इस प्रकार की प्रॉब्लम्स भी क्रिएट होती है इस मरीजुआना की वजह से अगर इसका कंजम्पशन को बढ़ा दिया जाए तो। तो ऑर्गन्स भी डैमेज होने की पूरी पूरी संभावना है।
अब उसके बाद क्या बात की जाती है, रेगुलेशन डिफिकल्ट टू एनफोर्स। मतलब देखो ये जो मरीजुआना है इसको अगर हम लोग फार्मेसी पर अवेलेबल करवा दें, ठीक है, यानी कि इसको लीगलाइज कर दिया जाए, फार्मेसी पर अवेलेबल हो जाएगी आराम से, तो इसका रिक्रिएशनल पर्पस बहुत यूज़ होने लगेगा। मतलब लोग इसको मनोरंजन के लिए, एंजॉयमेंट के लिए, एंटरटेनमेंट के लिए, अपनी खुशी के लिए यहाँ पे यूज़ करने चालू कर देंगे, ठीक है। जैसे आज के टाइम पर भी पता है क्या होता है, जो खांसी वाले सिरप होते हैं, ठीक है, खांसी वाले सिरप हो जाएंगे, विक्स होता है, इन सब चीज़ों का लोग इस्तेमाल करते हैं। इन सब मतलब कुछ अगर नहीं मिलता तो खांसी वाले सिरप के अंदर प्रॉपर अल्कोहल है, पूरा ऐसे ही यहाँ पर पी लेते हैं। विक्स जो होता है, विक्स को लोग खा लेते हैं क्योंकि उसके अंदर आपको अल्कोहल देखने को मिलता है। तो इस प्रकार का कंजम्पशन हो रहा है। तो अगर मरीजुआना को लीगलाइज कर दिया जाए तो ये प्रॉब्लम्स और काफ़ी बढ़ सकती हैं। I hope आपको एक चीज़ के रिगार्डिंग क्लैरिटी मिल चुकी है। आपने इंटरव्यू के पर्सपेक्टिव से भी सारी चीज़ों को तैयार कर लिया है, इसके नेगेटिव इंपैक्ट और उसके बाद यहाँ पर इसके पॉजिटिव इंपैक्ट क्या-क्या हो सकते हैं। अब वीडियो पे जो लाइक का बटन है इतना तो काम कर ही सकते हो, बट दबा देना। स्टार्टिंग में मैंने आज बोला नहीं है, आज मैंने वीडियो के बीच में जाकर बोला है ताकि आप लोगों को थोड़ा सा यहाँ पे बता सकूँ आर्टिकल के बारे में, उसके बाद यहाँ पे आप लोगों से बोला जाए। अगला आर्टिकल बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, आपने थंबनेल भी देखा होगा। यहाँ पे वर्मिन को मारने के बारे में चर्चा की जा रही है। वर्मिन क्या होता है? बंदर होता है? नहीं, वर्मिन यहाँ पे बहुत सारे जानवर होते हैं जिनको एक मतलब बहुत सारे अलग अलग प्रकार के जानवर हैं जिनको वर्मिन नाम दिया जाता है। मैं आपको समझाऊंगा भी वर्मिन क्या होता है। डाउन टू अर्थ एक one of the most important source है हमारे करंट अफेयर के लिए। डाउन टू अर्थ की मैगजीन भी प्रॉपरली आती है और बहुत सारे क्वेश्चन यूपीएससी पूछता भी है डाउन टू अर्थ से। तो हम लोग उसी के बारे में चर्चा करने वाले हैं, वर्मिन पॉलिटिक्स के बारे में। वर्मिन पॉलिटिक्स क्या है, इस आर्टिकल को आप लोग जीएस पेपर टू से रिलेट कर सकते हो। जैसा कि यहाँ पे कुछ टॉपिक्स हैं एनवायरमेंटल पॉल्यूशन और कंजर्वेशन का। इशू क्या है? देखो इशू यह है कि wild life protection amendment act, जिसको हम लोग डब्ल्यू पी ए के नाम से जानते हैं। अब wild life protection amendment sorry act नहीं है, बिल है। अब ये जो बिल है 2021 का, इसको इंट्रोड्यूस किया गया और इसका फोकस ये है, ऑब्वियस सी बात है, देखो अमेंडमेंट का मकसद क्या होता है, अमेंडमेंट ये है यानी कि कुछ चेंजेस करना। अब चेंजेस किस में करेंगे, कोई पुराना वाला बिल होगा तभी तो। तो वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 का ये बिल है जिसके अंदर दिसंबर 2021 में बदलाव करने की यानी अमेंडमेंट करने की, संशोधन करने के बारे में चर्चा की जा रही थी। इसका बेसिक ऑब्जेक्टिव यहाँ पर यह है, यानी कुछ जो चेंज किया जा रहा था, इस चेंज में यहाँ पर फोकस ये किया जा रहा है कि जो भाई यहाँ पर वर्मिन को मारा जाता है, ये कहीं ना कहीं एक चिंता वाली बात बन जाती है। अब वर्मिन को मारने के बारे में चर्चा की गई, यानी कुछ जानवर को आप लोग मार सकते हो, उसको हंट कर सकते हो। अब वो जानवर कौन से, वो हैं वर्मिन। वर्मिन होते क्या है, तो वर्मिन बेसिकली यहाँ पर एक प्रॉब्लमेटिक एनिमल है, यानी कुछ ऐसे जानवर जो कि इंसान के लिए प्लस एनवायरनमेंट के लिए काफ़ी बड़ा खतरा बने हुए हैं।
एक न्यूजेंस क्रीचर आपको देखने को मिलेगा। ठीक है, जब हम लोग बात करते हैं तो क्या करते हैं, मतलब इनको हम इतना बुरा क्यों बोल रहे हैं, क्योंकि इनसे ह्यूमंस को काफ़ी बड़ा खतरा है, बहुत सारी बीमारियां फैला देते हैं। ठीक है, कोरोना वायरस का आपको एग्जाम्पल पता होगा। उसके बाद फसलें बर्बाद कर देते हैं। ठीक है, उसके बाद लाइव स्टॉक या फिर आप कह सकते हो प्रॉपर्टी वगैरह, ये सारी चीज़ों के अंदर एक बहुत बड़ा नुकसान करने के लिए ये जो वर्मिन एनिमल है ये काफ़ी कारीगर साबित हुए हैं। अब वर्मिन एनिमल कौन कौन से हो सकते हैं, देखो वर्मिन एनिमल बहुत है, चूहा है, ठीक है, क्रो है, ये सारे वर्मिन एनिमल कहलाते हैं। या जंगली सुअर हो गया, वाइल्ड बोर जिसको हम लोग बोलते हैं, ये भी यहाँ पे वर्मिन है। जो भी यहाँ पर एनिमल इंसान के लिए, फसलों के लिए, लाइव स्टॉक के लिए, हमारी एक तरीके से गाय भैंसों के लिए या फिर प्रॉपर्टी के लिए खतरा बना हुआ है, वो वर्मिन कैटेगरी के अंदर आता है। अब जब वर्मिन एनिमल की चर्चा की जाती है तो वर्मिन के बारे में कहाँ पे डिफाइन कर रखा है, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 के शेड्यूल 5 के अंदर। अब वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट क्या है तो आप लोग ये देख पाओगे, यह है 1972 का एक्ट। इसमें छः शेड्यूल्स हैं। आपको पांचवा शेड्यूल ये देखने को मिलेगा। पांचवें शेड्यूल के अंदर बोला गया इस शेड्यूल में जिस भी जानवर जानवर को डाला जाएगा, जिस भी जानवर को रखा जाएगा, वहाँ पे उस जानवर को हंट किया जा सकता है, उसको आराम से यहाँ पर मारा जा सकता है, उसका शिकार किया जा सकता है। एग्जाम्पल के तौर पर जैसे यहाँ पर कौवे हो गए, फ्रूट बैट यानी कि चमगादड़ हो गया, यहाँ पे चूहा हो गया, माइस हो गया, तो इसको आराम से हम लोग हंट कर सकते हैं, ये आप लोग को ध्यान रखना है। तो इस एक्ट ने यहाँ पर ये सारी बातें बताई, लेकिन इस एक्ट के अंदर अभी भी जो वर्मिन वर्ड है ना वो प्रॉपरली डिफाइन नहीं है। ये पावर हमारी केंद्र सरकार के पास में, ध्यान रखना इंपॉर्टेंट पॉइंट है, क्योंकि यूपीएससी स्टेटमेंट देके आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है। तो ये पावर हमारी केंद्र सरकार के पास में है कि वो किसी भी जानवर को वर्मिन डिक्लेयर कर सकती है। ठीक है, कि वो वर्मिन है, अब यहाँ पर उसको इंसान मार सकते हैं। क्लियर हो गया? I hope आप लोग को सबको समझ में आ गया। अब यहाँ पे क्या चर्चा की जाती है, किसी जानवर को वर्मिन क्यों डिक्लेयर किया जा रहा है, ताकि इस ह्यूमन वाइल्ड लाइफ कॉन्फ्लिक्ट को रोका जा सके। उस जानवर को बेसिकली मार ही दिया जाएगा। बात ये की जाती है, बहुत सारे लोग डिमांड ये करते हैं कि कुछ और जानवर को भी वर्मिन के अंदर डिक्लेयर किया जाए, उनको वर्मिन डिक्लेयर कर दिया जाए ताकि उन जानवर को भी हम लोग ख़त्म कर सकें, ठीक है, मार सकें। ऐसा बहुत जगह पर देखने को मिला है। जैसा हमारी केंद्र सरकार ने रेसस मंकी जो है इसको हिमाचल प्रदेश में, जो हिमाचल प्रदेश में रेसस मंकी पाया जाता है, उत्तराखंड के अंदर ये जंगली सुअर पाया जाता है, उसके बाद यहाँ पे आप कह सकते हो बिहार के अंदर नील गाय पाई जाती है, इनको वर्मिन डिक्लेयर कर दिया था। ऐसे बहुत सारे और भी जानवरों को वर्मिन डिक्लेयर किया गया है। और वर्मिन डिक्लेयर करने के बाद मैंने आपको क्या बताया कि उस जानवर को हंट किया जा सकता है, ठीक है ना। तो वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के अंदर खुद ये बातें मेंशन है इसके शेड्यूल 5 के अंदर। ये वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 क्या है मैं आपको बताता हूँ। इसके नाम से पता चल रहा है कि वाइल्ड लाइफ को एक प्रोटेक्शन देने के लिए, यानी कि जो हमारे जंगली जानवर हैं प्लस पेड़ पौधे हैं, प्लांट्स हैं, उनका प्रॉपर मैनेजमेंट हो सके, उनका इलीगल तरीके से जो व्यापार हो रहा है उसको हम लोग रोक सकें, उनकी प्रजाति को हम लोग बचा सकें, ये हमारा मेजर फोकस रहता है वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के अंदर में।
इस एक्ट के अंदर अलग अलग शेड्यूल्स दिए गए हैं, छः शेड्यूल्स हैं, मैंने आपको बताया। उन छः शेड्यूल के बारे में, छः शेड्यूल्स कौन कौन से हैं, वो schedule one, schedule two, schedule three, schedule four, schedule five, schedule six, ये सब मैंने अभी आपके साथ में डिस्कस किए हैं। डिटेल से नहीं बताया है, चलो कोई बात नहीं, बताता हूँ। जैसे शेड्यूल वन क्या है, शेड्यूल वन और शेड्यूल टू बात ये करते हैं कि किसी भी जानवर को या प्लांट्स को शेड्यूल वन शेड्यूल टू के अंदर डालते हैं तो उनको एक प्रोटेक्शन दी जाएगी, एक सुप्रीम प्रोटेक्शन, उनको बचाया जाएगा। और अगर कोई व्यक्ति उनका शिकार करता है तो उस व्यक्ति के ऊपर भरपूर मात्रा में पेनल्टी मारी जाएगी। फिर उसके बाद शेड्यूल थ्री और शेड्यूल फोर भी यहाँ पर इसी प्रकार की चर्चा करते हैं। ये भी यहाँ पर ये बोलते हैं कि भाई किसी जानवर की हंटिंग नहीं कर सकते हो, अगर करोगे तो पेनल्टी चार्ज की जाएगी। तो आप कहोगे शेड्यूल वन टू और थ्री फोर में फ़र्क क्या है? फ़र्क इतना यह है कि ऊपर वाले में पेनल्टी ज़्यादा ली जाएगी, नीचे वाले में पेनल्टी थोड़ी सी कम ली जाएगी। जैसे शेड्यूल थ्री और फोर के अंदर अभी बार्किंग डियर, उसके साथ फॉल्कन, किंगफिशर, टॉर्टोइस, इन सब चीज़ों, इन सारे जानवरों को अभी इसके अंदर डाल रखा है। फिर शेड्यूल फाइव क्या बोलता है, तो शेड्यूल फाइव मैंने आपको बता दिया। शेड्यूल फाइव के अंदर वो जानवर आते हैं जिनको हंट किया जा सकता है, जिनका शिकार किया जा सकता है। Example common crow, mice, rat, fruit bat already discuss कर चुके हैं। फिर शेड्यूल सिक्स क्या है, तो शेड्यूल सिक्स देखो प्लांट्स, ट्री, क्रॉप्स जो हैं ये यहाँ पर मेंशन करेगा शेड्यूल सिक्स के अंदर, मैंने ऊपर बोल दिया होगा सॉरी। तो शेड्यूल सिक्स के अंदर प्लांट्स, ट्री, क्रॉप्स आपको देखने को मिल जाएंगे, इनको भी यहाँ पर आप कह सकते हो कि एक प्रोटेक्शन मिल जाता है, ठीक है ना। तो आप लोग ये ध्यान रखना वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट क्या है। फिर उसके बाद एक चीज़ और ध्यान रखना, जो आर्टिकल 48 है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया का, ये डायरेक्ट करता है स्टेट को, यानी हमारी राज्य सरकार को, कि वो क्या कर सकें, वो हमारे एनवायरनमेंट को प्लस हमारी वाइल्ड लाइफ के लिए एक सेफ गार्ड, एक प्रोटेक्शन को यहाँ पर लेकर आएँ, अपने प्रोटेक्शन को इंप्रूव करें। तो स्टेट के पास में यहाँ पे पावर्स आ जाती हैं इस चीज़ को लेकर। मैं अब क्या हुआ, मैंने आपको बताया ये नाइनटीन सेवन, जो मैंने अभी आपको बताया छः शेड्यूल वाला, ये पूरा का पूरा नाइनटीन सेवेंटी टू का एक्ट है। लेकिन इसी नाइनटीन सेवेंटी टू के एक्ट के अंदर कुछ बदलाव किए गए और the wild life protection amendment bill twenty twenty one को लाया गया पिछले साल दिसंबर में। अब ये जो दो हज़ार इक्कीस वाला बिल है, इसका फोकस क्या है कि भाई जो छः शेड्यूल है उसको कम करके चार शेड्यूल कर देना चाहिए। शेड्यूल वन उन स्पीशी के लिए होगा जिसको एक प्रोटेक्शन मिलनी चाहिए। शेड्यूल टू यहाँ पर उन स्पीशी के लिए होगा जिनको कम प्रोटेक्शन चाहिए। शेड्यूल थ्री के अंदर प्लांट्स को कवर किया जाएगा, ठीक है। फिर शेड्यूल फोर के अंदर नई स्पीशी को ऐड करेंगे। बेसिकली यहाँ पे बोला गया जो शेड्यूल फाइव पहले, पहले क्या था नाइनटीन सेवेंटी टू वाला, नाइनटीन सेवेंटी टू या वाला ये बोलता था कि शेड्यूल फाइव के अंदर वर्मिन स्पीशी को रिमूव कर दिया जाएगा, वर्मिन स्पीशी को आप लोग हंट कर सकते हो, ठीक है, इसका शिकार कर सकते हो। तो यहाँ पर क्या किया गया, अभी दो हज़ार इक्कीस का जो अमेंडमेंट में अमेंडमेंट है, चेंजेस जो किए जा रहे हैं, इसमें फोकस यह है कि वर्मिन स्पीशी को रिमूव कर दिया जाए, इस शेड्यूल से बाहर निकाल दिया जाए। फिर इसके अंदर एक और चीज़ ऐड करने के बारे में चर्चा की जा रही है, एक नया शेड्यूल ऐड किया जाएगा जो कि यहाँ पर साइट्स के अंदर जो भी जानवर आते हैं, साइट्स के अंदर आपको पता होगा अपेंडिक्स वन, अपेंडिक्स टू आता है। इसमें यहाँ पर देखो साइट का फुल फॉर्म है convention on the international trade in endangered species of wild fauna and flora.
यानी कि बहुत सारे ऐसे जानवर और पेड़ पौधे जो कि काफ़ी खतरे में हैं, जिनकी जनसंख्या लगातार ख़त्म हो रही है, उनको प्रोटेक्शन देने का काम करता है ये साइट। तो यहाँ पे इस प्रकार की जो चीज़ें देखने को मिलती हैं इसके अंदर में, उनको यहाँ पे मतलब अपेंडिक्स वन, अपेंडिक्स टू करके लिस्ट मेंटेन करता है, ठीक है। इसमें भी यही फोकस है कि अगर किसी को अपेंडिक्स वन के अंदर डाल दिया तो उसका व्यापार यहाँ पर नहीं कर सकते आप लोग। मतलब यह है कि उस जानवर, उस पौधे को यहाँ पे पूरी तरह से प्रोटेक्शन देनी है। तो ये नया एक ऐड करने के बारे में चर्चा की जा रही थी साल 2021 वाले अमेंडमेंट बिल के अंदर में। प्लस जो वर्मिन वाली स्पीशी है, वर्मिन वाली स्पीशी के बारे में क्या चेंजेस किए गए, तो अभी भी यहाँ पर हमारी केंद्र सरकार के पास में ही पावर रहेगी कि वो किसी भी जानवर को एज अ वर्मिन डिक्लेयर कर सकते हैं। वर्मिन डिक्लेयर कर देंगे तो बेसिकली क्या होगा, उनको मारना यहाँ पर आसान रहेगा, एग्जैक्टली आप ऐसा कह सकते हो। और उत्तराखंड ने काम किया है ऐसा, उत्तराखंड ने वाइल्ड बोर को वर्मिन डिक्लेयर किया। कारण ये था कि वहाँ पे फसलों को नष्ट कर रहा था वो, ठीक है, यानी जंगली सुअर फसलें नष्ट कर रहा था, फार्मर्स की जान ले रहा था। हिमाचल प्रदेश के अंदर रेसस मंकी को, मैकाओ को और भी मंकीज़ को यहाँ पे वर्मिन डिक्लेयर किया गया, ठीक है। क्यों? क्योंकि लगभग आप कह सकते हो बहुत सारे लोगों की जान ले चुका था, है ना। यहाँ पे आप कह सकते हो बहुत सारे लोगों के ऊपर अटैक कर चुका था, लगभग 674 ऐसे केसेस निकल कर आए थे। इस वजह से यहाँ पर जानवरों को मारने के लिए आदेश दिया गया। उसके बाद गुजरात के अंदर जो नील गाय है इसको वर्मिन डिक्लेयर किया गया एक साल के लिए। रीज़न ये था इसकी जनसंख्या काफ़ी तेज़ी से बढ़ रही थी। फिर बिहार के अंदर यहाँ पर आप कह सकते हो नील गाय और वाइल्ड बोर को वर्मिन डिक्लेयर किया गया, ठीक है। अब रीज़न यहाँ पर यह था कि देखो नील गाय जो है काफ़ी तेज़ी से बढ़ रही थी, उसके बाद यहाँ पर जो फसलें हैं उसका नुकसान हो रहा था। आप कह सकते हो कि फसलों की वजह से जो नुकसान होता है फार्मर का, उसके लिए किसान उस, उसके लिए सरकार ने बहुत सारा लाखों में कंपनसेशन दिया था। तो इस प्रकार के स्टेप अभी लगातार उठाए गए हैं, ये आप लोग को ध्यान रखना है। ये मैंने एग्जैक्टली बताया कि क्यों ये काम करना पड़ रहा है वर्मिन को लेकर। अब यहाँ पे बोला गया कि भाई अब क्या होगा, अब आप भी सोच रहे होंगे किसी जानवर को अगर मारा जाएगा तो इससे प्रॉब्लम भी क्रिएट हो सकती है, बिल्कुल प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती है। सबसे बड़ी बात क्या होगा, हमारा जो इकोलॉजिकल इम्बैलेंस है वो देखने को मिल सकता है। मतलब कि अगर आप लोग देखोगे तो हमारा पूरा का पूरा इकोलॉजिकल बैलेंस बना हुआ है, यानी प्रकृति की देन है कि भाई यहाँ पर कुछ जानवर हैं जो कि पेड़ पौधे खाते हैं, पेड़ पौधों को खाने के लिए यहाँ पर जंगली बिल्ली हो गई, जंगली बिल्ली को खाने के लिए यहाँ पर शेर हो गया। तो इस प्रकार से यहाँ पे पूरा का पूरा फूड चेन होता है, फूड वेब बना हुआ होता है। तो ये चीज़ें यहाँ पर बुरी तरह से अफेक्ट करेंगे अगर हम लोग जानवरों को मारना स्टार्ट कर देंगे तो। उसके बाद यहाँ पर मेंशन किया गया कि भाई देखो इससे और भी काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स क्रिएट हो सकती हैं, जैसे कि यहाँ पर जब आप लोग एक मास एक्सट्रीमिज्म करोगे तो इससे यहाँ पर जानवर ख़त्म होने चालू हो जाएंगे, और इसके बजाय मतलब इस मेथड के बजाय कोई दूसरा मेथड यूज़ किया जा सकता है, है ना। तो ये यहाँ पर बोला गया एक दूसरा मेथड आप लोग लिया होगे तो ज़्यादा सही रहेगा। अगर आप लोग ये मास कलिंग करोगे यानी कि इतनी तेज़ी से इन जानवरों को मारना स्टार्ट करोगे तो इसकी वजह से यहाँ पर कोई भी प्रॉब्लम का सोल्यूशन नहीं निकल पाएगा और प्रॉब्लम बढ़ेंगी। तो ये काम करना होगा, इसके बदले में कोई दूसरा स्टेप उठाना होगा, ये यहाँ पर चर्चा की जा रही है। बाकी ह्यूमन वाइल्ड लाइफ कॉन्फ्लिक्ट क्या होता है ऑलरेडी मैंने आपको समझा रखा है। इंसान और जानवर के बीच में यहाँ पर एक लड़ाई हो जाती है और उस लड़ाई के अंदर इंसान मारा जाता है या फिर जानवर मारा जाता है, इस प्रकार की चीज़ें यहाँ पर क्रिएट हो जाती हैं।
किसी जानवर ने कुछ नष्ट किया तो उसके बदले में क्या हुआ, इंसान के इस इंसान उस जानवर को मार दिया। तो इसी को हम लोग ह्यूमन वाइल्ड लाइफ कॉन्फ्लिक्ट बोलते हैं। क्यों बढ़ रहा है ये? क्योंकि देखो आज के टाइम पर सबसे बड़ी बात दिक्कत ये भी तो है, हम लोग एनवायरनमेंट को बर्बाद तो इंसान ही कर रहे हैं, लगातार पेड़ पौधे काट रहे हैं, लगातार यहाँ पर डेवलपमेंट चल रहा है, लगातार शहर बढ़ते बढ़ते चले जा रहे हैं, जंगलों के अंदर तो यहाँ पर घर बनने चालू हो चुके हैं, तो इसकी वजह से अब जानवर कहाँ पे रहे, वहाँ पे ना रहे तो। तो ये भी है कि उनका हैबिटेट डिस्ट्रक्ट हो रहा है, जिसकी वजह से ह्यूमन वाइल्ड लाइफ कॉन्फ्लिक्ट जो है बढ़ रहे हैं और उसके बाद ये वर्मिन वाली सिचुएशन को अप्लाई किया जाता है। क्लियर हो गया? आगे आते हैं अगले आर्टिकल पर। नेक्स्ट आर्टिकल भी काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। हमारे थंबनेल के अंदर नन्ही परी के बारे में मेंशन किया हुआ है मैंने। तो नन्ही प्रोग्राम, नन्ही परी प्रोग्राम क्या है, हम लोग इसके बारे में जानेंगे। एक इनिशिएटिव है सरकार का, इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन बन सकता है। तो Indian Express का ये आर्टिकल है, अगर कोई नई बच्ची पैदा होती है तो उसके लिए यहाँ पर ये इनिशिएटिव उठाया गया है। तो इस आर्टिकल को आप लोग जीएस पेपर टू और थ्री दोनों से रिलेट कर सकते हो। यहाँ पे इशू क्या है, देखो मुद्दा यहाँ पर यह है कि नन्ही परी प्रोग्राम को अभी दिल्ली के अंदर इसको लेकर आया गया। नन्ही परी प्रोग्राम बेसिकली एक स्कीम रहेगी जो कि यहाँ पर पेरेंट्स को एक वन स्टॉप सॉल्यूशन देगी। होगा क्या, देखो जब बच्चा पैदा हुआ तो अलग-अलग ऑफिसों से अलग-अलग डॉक्यूमेंट्स लेने की आवश्यकता पड़ती है कि भाई यहाँ से भी डॉक्यूमेंट, रजिस्ट्रेशन और इस, इन चीज़ों का वगैरह वगैरह डॉक्यूमेंट, डॉक्यूमेंटेशन करना पड़ता है, डॉक्यूमेंट्स को लेना पड़ता है। लेकिन नन्ही परी प्रोग्राम के अंदर सब कुछ प्रोवाइड किया जाएगा एक साथ, पेरेंट्स को इधर उधर भागने की आवश्यकता नहीं है। मदर और बच्चे को तभी डिस्चार्ज किया जाएगा जब सारे उसको बेनिफिट दे दिए जाएंगे। ये यहाँ पर एक अच्छा सा प्रोग्राम चलाया गया, नन्ही परी प्रोग्राम। इसका बेसिक एम यह है इस स्कीम का कि हम लोग गर्ल चाइल्ड को प्रोटेक्शन दे सकें, क्योंकि होता यह है कि यहाँ पे जो गर्ल चाइल्ड है उसको प्रॉपर प्रोटेक्शन मिलती नहीं, तो उसको एक प्रॉपर प्रोटेक्शन दिया जाए। उसके लिए एक सेफ और सिक्योर एनवायरनमेंट बना रहे, क्योंकि उसको अलग-अलग स्कीम के अंदर भी रजिस्टर किया जाएगा, उसकी एजुकेशन के लिए भी यहाँ पर काम करेंगे। तो बच्चा यानी लड़की पैदा होते उसको ये सारी चीज़ें प्रोवाइड करवाई जाने वाली हैं। इस प्रोग्राम का मेजर फोकस यहाँ पर रहने वाला है कि देखो जो भी एसेंशियल सर्विस होती हैं, बर्थ सर्टिफिकेट हो गया, Aadhaar card registration, bank account open करना बच्ची का, ये सारी चीज़ें हॉस्पिटल के अंदर ही करी जाएंगी। उसके बाद जाके मदर और बेबी को डिस्चार्ज किया जाएगा इस नन्ही परी प्रोग्राम में, ताकि बच्ची और मदर दोनों को यहाँ पर बेनिफिट मिल सके इस पर्टिकुलर प्रोग्राम के। इस प्रोग्राम का मेजर एम यह है कि गर्ल्स को यहाँ पर रजिस्टर किया जाए, मदर्स को रजिस्टर किया जाए अलग-अलग स्कीम के अंदर। जैसे यहाँ पर सुकन्या समृद्धि अकाउंट स्कीम हो गया, लाडली स्कीम हो गया, प्रधानमंत्री मातृवंदना योजना हो गया। तो इन सब स्कीम के अंदर भी यहाँ क्या होगा, हम लोग मदर को और साथ ही साथ बच्ची को इसके अंदर क्या करेंगे, इस स्कीम के अंदर रजिस्टर करेंगे। इससे एक फ़ायदा ये भी होगा, इससे फ़ायदा ये होगा गर्ल चाइल्ड को एक तरीके से मतलब गर्ल चाइल्ड को प्रोटेक्शन मिलेगी। लोग यहाँ पर अपनी बच्ची को यहाँ पर एक तरीके से अबॉर्ट नहीं करना चाहेंगे। होता क्या है, अगर कोई गर्ल चाइल्ड है तो उसको अबॉर्ट करना चाहते हैं बच्चे, जो पेरेंट्स हैं वो, तो ये यहाँ पर स्टेप नहीं उठेगा। गर्ल चाइल्ड को हम लोग यहाँ पर एक तरीके से एक प्रोटेक्शन देंगे। प्लस उसके बाद इंस्टीट्यूशनल डिलीवरीज बढ़ेंगे, यानी कि लोग हॉस्पिटल्स में जाकर, क्योंकि जो हॉस्पिटल में जाएगा उसी नन्ही परी, उसको ही ये नन्ही परी प्रोग्राम के अंदर कवर किया जाएगा। तो क्या होगा, इंस्टीट्यूशनल डिलीवरी का उसको बेनिफिट मिलेगा।
मतलब इंस्टीट्यूशनल डिलीवरी प्रमोट होंगी, यानी कि वो हॉस्पिटल्स में जा जाकर अपनी डिलीवरी करवा पाएंगे। क्योंकि अभी क्या होता है, अभी एक होम डिलीवरी वाली सिचुएशन देखने को मिलती है जो कि काफ़ी रिस्की हो जाती है बच्चे और मदर के लिए। तो वहाँ से हटकर हम लोग एक तरीके से अपने इंस्टीट्यूशंस को एक बढ़ावा देंगे, इंस्टीट्यूशनल डिलीवरी को बढ़ावा देंगे, ये इसका एक फ़ायदा देखने को मिलेगा। तो I hope आप लोगों ने यहाँ पर इसको अच्छे से समझ लिया है कि पेरेंट्स हैं उनको कोई टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है। तो आराम से गर्ल चाइल्ड को लेकर यहाँ पे आप कह सकते हो जो भी एसेंशियल स्कीम्स हैं वो सब यहाँ पे गर्ल को प्रोवाइड करवाई जाएंगी। अगले आर्टिकल पर आते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल बात करता है चाइना के तियांगोंग स्पेस स्टेशन के बारे में, काफ़ी चर्चा में है। इस पर्टिकुलर आर्टिकल को आप लोग जीएस पेपर थ्री स्पेस और टेक्नोलॉजी या फिर साइंस एंड टेक्नोलॉजी से रिलेट कर सकते हो। द हिंदू का ये आर्टिकल है। चाइनीज़ एस्ट्रोनॉट्स जो हैं वो एंटर कर चुके हैं तियांगोंग स्पेस स्टेशन के अंदर एक सक्सेसफुल लंच के बाद में, लंच नहीं लॉन्च के बाद में। तो यहाँ पर क्या है कि देखो चाइना ने अपना एक इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन तैयार कर लिया है। इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन होता क्या है, अब आपको पिक्चर में यह दिख रहा होगा। ये क्या है, अंतरिक्ष में एक कमरा बना दिया गया है, जैसा अभी हमारे पास खुद का यानी कि इंटरनेशनल लेवल का इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन ऑलरेडी एक है, ये आप देख पाओगे। इस वाले इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन को अलग अलग देशों ने मिलकर बनाया है। 1998 में इसको लॉन्च किया गया था। अब इसी प्रकार का एक अंतरिक्ष में कमरा जो है चाइना के थ्रू बनाया गया, लेकिन इसका नाम तियांगोंग स्पेस स्टेशन है। जो ये वाला इसका नाम इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन है, लेकिन चाइना वाले का नाम है तियांगोंग स्पेस स्टेशन, ये आपको ध्यान रखना है। और अभी तो इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन जो ये वाला ऑलरेडी वर्क कर रहा है, जिसको यहाँ पर अलग अलग देशों ने मिलकर बनाया है। तो ये बेसिकली क्या हो रहा है, अभी यहाँ पर इसको रिटायर भी कर दिया जाएगा जल्दी, लेकिन यहाँ पर ये तो अभी अभी लॉन्च हुआ है, काफ़ी लंबे समय तक वर्क भी करेगा। जो ये वाला इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन है, पता है इसको किस किसने बनाया है? America, US, Russia, Canada, Japan, उसके बाद आपको Belgium, Denmark, France, Germany, Italy, Netherland, मतलब ये सारे नेशंस इन्वॉल्व थे कहीं ना कहीं। लेकिन तियांगोंग वाले के अंदर चाइना ने खुद ही यहाँ पर ये कदम उठाया है। इसके अंदर बड़े बड़े नेशन भी थे, लेकिन छोटे छोटे नेशन भी इन्वॉल्व थे इस वाले पर्टिकुलर इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन में, ये आप लोग को ध्यान रखना है, ठीक है ना। तो तियांगोंग स्पेस स्टेशन अभी तैयार हो रहा है पूरी तरह से, एग्जैक्टली आप कह सकते हो तैयार हो ही गया है, और ये अब चाइना को ढेर सारे बेनिफिट देगा। यहाँ पे क्या कर सकते हैं, जो चाइना के एस्ट्रोनॉट्स हैं वो प्रॉपरली जाकर और आराम से बैठकर वहाँ पे रिसर्च कर सकते हैं, और रिसर्च करने के बाद में आप कह सकते हो काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करवा सकते हैं। अभी क्या है, रुकने का कोई प्रॉपर बंदोबस्त है नहीं, तो अभी यहाँ पर क्या है, ये स्पेस स्टेशन की वजह से लंबे समय तक वहाँ पर रुक कर रिसर्च की जा सकती है। कुछ इस प्रकार से अंदर से दिखेगा ये स्पेस स्टेशन। चाइना यहाँ पर एक देश बन चुका है जो कि यहाँ पर ये स्पेस स्टेशन को लॉन्च कर रहा है, ये आप लोग को ध्यान रखना, ये अपने आप में एक बहुत बड़ी बात है, चाइना काफ़ी आगे चल रहा है। अब भारत अपना खुद का जो स्पेस स्टेशन है वो 2030 या 31 तक लॉन्च करेगा, और चाइना आप कह सकते हो कि यहाँ पर अब लॉन्च कर चुका है। और जो दुनिया आगे चल रही है वो इतनी आगे चल रही है कि उनका इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन 2030 में रिटायर हो जाएगा, तब भारत यहाँ पे लॉन्च करेगा, ठीक है ना, इतना ध्यान रखना है। बाकी इंडिया का जो स्पेस स्टेशन प्रोग्राम है उसके बारे में अगर हम लोग चर्चा करें तो मैंने आपको बता दिया 2030 तक हम लोग भी लॉन्च करेंगे।
और ये जो हमारा इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन होगा वो काफ़ी छोटा होगा, उसका लगभग ट्वेंटी टन्स के आसपास का वज़न देखने को मिलेगा, लेकिन फिर भी लंबे समय तक हम लोग वहाँ पे एक तरीके से स्पेस में रिसर्च कर सकते हैं। बाकी गगनयान मिशन के ऊपर यहाँ पे काम चल ही रहा है, आपको पता होगा। गगनयान मिशन के अंदर क्या करने वाले हैं, यहाँ पे 2022-23 तक हम लोग यहाँ पे गगनयान मिशन को भी टेस्ट कर लेंगे। रॉकेट के माध्यम से हम लोग अपने एस्ट्रोनॉट्स को भेजेंगे अंतरिक्ष में, और अंतरिक्ष में इस प्रकार से जो एस्ट्रोनॉट्स है वो पाँच से सात दिन रुक पाएंगे और उसके बाद वो वहाँ पर नीचे उतर जाएंगे। रॉकेट में आगे इस प्रकार से ये लगा होगा कैप्सूल, ठीक है ना, ये वाला, इसको हम लोग ऑर्बिटर मॉड्यूल बोलते हैं, ये लगा होगा। तो इसके अंदर वो लोग बैठे होंगे, रॉकेट ऊपर जाएगा, फिर उसके बाद इस ऑर्बिट मॉड्यूल को ऊपर फेंक देगा, ये ऊपर से चला जाएगा, पाँच से सात दिन तक स्पेस में रहेगा, फिर नीचे गिरना चालू होगा और नीचे जब गिरेगा तो इसमें पैराशूट ओपन हो जाएगा, धीरे धीरे उतर जाएगा हमारे ओशन के अंदर में, अरेबियन सी में, और वहीं से आप कह सकते हो कि फिर ये इन सब लोगों को उतार लिया जाएगा। तो यहाँ पे पाँच से सात दिन तक क्या हो सकता है, ये एक तरीके से हम लोग अपने लोगों को, एस्ट्रोनॉट्स को स्पेस में भेज सकते हैं। तो ये गगनयान मिशन है। तो गगनयान मिशन भी जल्दी ही कंडक्ट होने वाला है, ये आप लोगों को बहुत अच्छी तरीके से ध्यान में रखना है। गगनयान मिशन का इंपॉर्टेंस यहाँ पर यह होगा कि भाई देखो, मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया, हम लोग प्रॉपरली एक्सपेरिमेंट्स वगैरह, रिसर्च वगैरह कर पाएंगे वहाँ पर। तो एक छोटा सा आर्टिकल था, ज़्यादा कुछ था नहीं। तियांगोंग स्पेस स्टेशन किस चीज़ से संबंधित है, चाइना से संबंधित है, ये आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट आर्टिकल पर आते हैं। अब ये आर्टिकल आपने पढ़ लिया है, लगातार कवर हो रहा था तो मैंने सोचा चलो फिर भी इंक्लूड कर देते हैं। बहुत सारे लोग द हिंदू का वीडियो नहीं देख पाते हैं, करंट अफेयर का वीडियो देखते हैं, तो मैंने सोचा चलो इंक्लूड कर देते हैं। यहाँ पे क्या चर्चा की जा रही है, चर्चा की जा रही है कि पाकिस्तान ने एक आशा दिखाई है कि भाई अब की बार एफ ए टी एफ के जो सैंक्शन है पाकिस्तान के ऊपर से वो यहाँ पे हट सकते हैं। जी एस पेपर थ्री से इस आर्टिकल को आप लोग रिलेट कर सकते हो। तो अभी यहाँ पे क्या होने वाला है, देखो पाकिस्तान यहाँ पे एक आशा क्यों लगा कर बैठा है, मैं आपको समझाता हूँ। F A T F that is financial action task force, इसकी मीटिंग होने वाली है चौदह जून से सोलह जून के बीच में। और इसी एफ ए टी एफ की मीटिंग के दौरान क्या होगा, पाकिस्तान ये बोलता है कि अब की बार हमें ग्रे लिस्ट से निकाल दिया जाए। अब आप कहोगे ग्रे लिस्ट क्या है, तो एक एक करके सारी चीज़ें समझने वाले हैं। सबसे पहली चीज़ एफ ए टी एफ क्या है, तो एफ ए टी एफ एक inter governmental decision making body है। अब इंटर गवर्नमेंटल का मतलब यह है कि देखो पहली बात तो इसके अंदर थर्टी नाइन मेंबर्स हैं, तो थर्टी नाइन मेंबर्स की सरकारें, थर्टी नाइन कंट्रीज़ की सरकारें मिलकर इसमें काम करती हैं, that means inter governmental decision making body है। एफ ए टी एफ का फुल फॉर्म मैंने आपको बताया, इसका काम है मनी लॉन्ड्रिंग और टेरर फाइनेंसिंग को रोकना। मनी लॉन्ड्रिंग मतलब क्या होता है, इलीगल तरीके से पैसा कमाया फिर उसको यहाँ पे वाइट मनी में कन्वर्ट कर दिया, यानी कि ब्लैक मनी को वाइट मनी में कन्वर्ट करना इज कॉल्ड मनी लॉन्ड्रिंग। और टेरर फाइनेंसिंग आपको नाम से पता चल रहा है, आतंकवाद को बढ़ावा दिया जाता है पैसा देकर, फाइनेंस कर कर। तो इन चीज़ों को रोकने की बात करता है एफ ए टी एफ।
ठीक है ना। इस एफ ए टी एफ को एस्टेब्लिश किया गया था 1989 में, जब जी सेवन समिट का एक तरीके से पूरे की तरह से प्रोग्राम चल रहा था पेरिस के अंदर में। एफ ए टी एफ का जो सेक्रेटेरिएट है वो आपको पेरिस के अंदर देखने को मिल जाता है, ये मैंने आपको बता दिया। 39 मेंबर्स हैं, ये भी हम लोगों ने डिस्कस कर लिया। एफ ए टी एफ का फंक्शन क्या है हम लोग डिस्कस कर चुके हैं, मनी लॉन्ड्रिंग को टैकल करना और टेरर फाइनेंसिंग को रोकना। अब एफ ए टी एफ अपने आप में दो लिस्ट मेंटेन करके चलता है, ध्यान रखना। एफ ए टी एफ के अंदर दो लिस्ट कौन कौन सी हैं, तो दो, एक है ब्लैक लिस्ट और दूसरी है यहाँ पर grey list. Grey list black list में क्या डिफरेंस है समझाता हूँ। ग्रे लिस्ट को हम लोग वार्निंग लिस्ट के नाम से भी जानते हैं। अगर कोई देश एफ ए टी एफ के इन चीज़ों के लागू करने के बावजूद भी मनी लॉन्ड्रिंग करता है, टेरर फाइनेंसिंग करता है, तो उन कंट्रीज़ को वार्निंग देने के लिए पहले ग्रे लिस्ट में डाला जाता है, और वो कंट्री फिर भी नहीं सुधरती है तो उसको ब्लैक लिस्ट में डाला जाता है, ठीक है ना। तो ये हैं ग्रे लिस्ट और ब्लैक लिस्ट। आई होप आप लोगों को यहाँ पे क्लैरिटी मिल चुकी है। आज के टाइम पर ग्रे लिस्ट में टोटल तेईस देश हैं, ध्यान रखना, पाकिस्तान को इंक्लूड करके। और ब्लैक लिस्ट के अंदर दो देश हैं, वो कौन कौन से हैं, ईरान और नॉर्थ कोरिया। अब क्वेश्चन यह है कि सर चलो इसको ग्रे लिस्ट में डाल दिया किसी कंट्री को, तो क्या मतलब ग्रे लिस्ट या ब्लैक लिस्ट में डाला तो क्या होगा इसके ऊपर, इसके बाद कोई इंपैक्ट पड़ेगा, क्या सज़ा मिलेगी उन्हें? उनकी इकोनॉमी बर्बाद होनी चालू हो जाएगी। अगर उन कंट्री को फ्यूचर में कुछ पैसे की आवश्यकता पड़ेगी कि भाई हमें कुछ पैसा उठाना है, तो देश कहाँ से उठाता है पैसा? इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड से। लेकिन वो देश अगर ग्रे लिस्ट में होगा तो इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड से पैसा नहीं उठा पाएगा, आईएमएफ उसको पैसा नहीं देगा, या कोई भी इंटरनेशनल बैंक यहाँ पर उसको पैसा नहीं देगा, उस कंट्री की इकोनॉमी को बहुत बुरी तरह से झटका लगेगा। दूसरा, यहाँ पर उसकी जो रेटिंग है, जो ग्रोथ वगैरह है, वो एक तरीके से डाउन कर दी जाएगी, ग्रोथ वगैरह अपने आप यहाँ पर कम होने लगेगी। उसके पास जो रेमिटेंसेज वगैरह हैं, जो पैसा वगैरह बाहर से आ रहा था, लोग काम कर रहे थे दूसरी जगह पर, उन चीज़ों के ऊपर भी काफ़ी हद तक रोक लग जाती है, ठीक है। ये हम लोगों ने डिस्कस कर लिया। एक और इम्पैक्ट ये पड़ता है, कंप्लाइंस बर्डन पड़ जाता है। देखो यहाँ पर क्या होगा, उनको फाइनेंशियल सिस्टम के हिसाब से चलना पड़ेगा, यानी फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स ये बोलता है कि अगर कोई कंट्री ग्रे लिस्ट में ब्लैक लिस्ट में है तो उसको यहाँ पे पूरी तरह से अपने कंट्री से ये मनी लॉन्ड्रिंग और टेरर फाइनेंसिंग को ख़त्म करना होगा, उसके बाद ही यहाँ पर चीज़ें बदल पाएंगी। अगर वो ख़त्म करते हैं तब उनको उस लिस्ट से बाहर निकाला जाएगा। तो बहुत सारे एक्सपर्ट्स यहाँ पर मानना यह है उनका कि देखो जो एफ ए टी एफ है वो प्रॉपरली काम करता भी नहीं है। मतलब आप सोचोगे कि ये तो यार बड़ा बड़ा इंपैक्ट पड़ता है, अगर कोई कंट्री डूब रही डूब रही है तो उसको कोई पैसा नहीं मिलेगा, तो ऐसा है भी नहीं। क्योंकि अगर आप लोग एग्जाम्पल है पाकिस्तान का, तो पाकिस्तान लगभग 2008 से आपको ग्रे लिस्ट में देखने को मिलेगा। एक आध बार बीच में निकला है बाहर, लेकिन फिर से ग्रे लिस्ट में आ गया, क्योंकि पाकिस्तान के अंदर भी मनी लॉन्ड्रिंग, टेरर फाइनेंसिंग काफ़ी ज़्यादा होता है। अब यहाँ पे दिक्कत क्या देखने को मिली, दिक्कत ये देखने को मिली कि बीच में पाकिस्तान को पैसे की ज़रूरत पड़ी और पाकिस्तान ने उठा लिया पैसा। तो अगर आप लोग सोच रहे हो कि पूरी तरह से रोक लग जाती है, तो ऐसा नहीं है, कोई ज़्यादा बदलाव नहीं देखने को मिलता, लोग फिर भी पैसा उठा लेते हैं। ये एक डिफरेंस आपको देखने को मिल जाएगा एफ ए टी एफ का। बाकी ब्लैक लिस्ट वाले को किसी भी कंडीशन में कोई पैसा नहीं मिलता है, उसकी इकोनॉमी यहाँ पे चाहे कितनी बुरी तरह से भी सफ़र करे, उसको कोई भी यहाँ पर फाइनेंशियल सपोर्ट नहीं दिया जाता है। क्लियर हो गया। अब इंडिया और एफ ए टी एफ का क्या कनेक्शन, हम लोग थोड़ा सा इसके बारे में भी डिस्कशन कर लेते हैं। देखो इंडिया जो है एफ ए टी एफ का एक ऑब्जर्वर ऑब्जर्वर कंट्री बना था साल 2006 के अंदर। ध्यान रखना, एक ऑब्जर्वर कंट्री बना है साल 2006 में। जून 25 2010 में क्या होता है, इंडिया यहाँ पर इसका चौंतीसवां मेंबर बनता है एफएटीएफ का, चौंतीसवां मेंबर बन गया। आज के टाइम पर टोटल 39 मेंबर्स हैं, चौंतीसवां मेंबर भारत बना था। और पाकिस्तान की बात करें तो पाकिस्तान यहाँ पे ग्रे लिस्ट में घूम रहा है, 2008 से ही लगातार ग्रे लिस्ट में है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर पाकिस्तान के अंदर काफ़ी ज़्यादा मनी लॉन्ड्रिंग और टेरर फाइनेंसिंग देखने को मिला। अब पाकिस्तान आशा ये लगाकर बैठा है कि अभी जो मीटिंग होने वाली है 14, 16, ये जो भी जो भी आगे मीटिंग होगी एफएटीएफ की, तो इसमें पाकिस्तान ये बोलता है कि हमने ग्रे लिस्ट से बाहर निकाल दिया जाए। अब क्यों निकाला जाए, तो पाकिस्तान यहाँ पे ये बोलता है हमने काफ़ी सारे स्टेप्स उठाए हैं, हमने आतंकवाद अपने देश में कम किया है, जो बड़े बड़े टेररिस्ट लीडर्स थे हाफिज़ सईद, मसूद अजहर, इन सबको यहाँ पर अरेस्ट किया है, इनकी जो जगहें थी, बड़ी बड़ी प्रॉपर्टीज़ थी, उनको जब्त कर लिया गया है। ठीक है, तो, तो इस प्रकार के स्टेप उठाए गए हैं। तो यहाँ पे पाकिस्तान चाहता ही है कि अब की बार हम लोग को एक रिलैक्सेशन मिलना चाहिए, हम लोग को ग्रे लिस्ट से बाहर निकालना चाहिए। वो आने वाले टाइम बताएगा इनको क्यों निकालना चाहिए बाहर। पाकिस्तान का कहना यह है कि हमने आतंकवादी के टाइप के लगभग 300 टेररिस्ट को अरेस्ट किया है। आप इमेजिन करो 300 टेररिस्ट को अरेस्ट कर चुके हैं वो अपने देश में। उसके बाद यहाँ पर इनका कहना यह है कि 1100 के आसपास जो प्रॉपर्टीज़ हैं इन टेररिस्ट की, वो हम लोगों ने सीज़ कर लिए हैं। पाकिस्तान एंटी टेररिज्म एक्ट को लेकर आया गया कि बिल्कुल आतंकवाद को ख़त्म किया जाएगा। मनी लॉन्ड्रिंग लॉ बदल दिए गए हैं पूरी तरह से, आप कह सकते हो मनी लॉन्ड्रिंग को रोका जा रहा है देश के अंदर में, पाकिस्तान में। तो पाकिस्तान का कहना यह है कि भाई अब की बार हम लोग को ग्रे लिस्ट से बाहर निकाल दिया जाए तो ज़्यादा बेहतर रहने वाला है। आई होप आपको इसके रिगार्डिंग भी एक प्रॉपर क्लैरिटी मिल चुकी है। तो ये कुछ आर्टिकल्स थे, आई होप आपने काफ़ी कुछ सीखा है। नाउ इसी के साथ हम लोग अपने वीडियो लेक्चर को समाप्त करेंगे और कोशिश करेंगे यहाँ पर इन चीज़ों को रिकॉल करने की। तो आप लोग क्या करो, अभी वीडियो को पॉज करके जो भी आप लोगों ने यहाँ पे पाँच छः आर्टिकल्स पढ़े हैं उनको रिकॉल करने की कोशिश करो क्या क्या पढ़ा है, ठीक है। इससे आपका एक रिविजन भी हो जाएगा। नाउ मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद।